अलो प्रेंट्स मैं अपने यूटू चैनल फिजिक्स दरीयल लाइप में आपका पुना सबागत करता हूँ इस वीडियो में हम लोगए वर्निया कैलिपर्स-कैलिपष के बारेंब बात करेंगे जैसा कि आप लोग ज्यानते हैं पेश 야न्ते कि हम लोग फीश्य दो लेक्चर ले चुके हैं जिसमें लिस्ट कव लिस्ट निकाल पाएंग और बहुत अच्छे से ले आप आप ड क्या है बीजा कायों के साथ कैसे प्रेडिंग करते हैं दैसे सारी जाहां इस लेख कर देख पा रहे होंगे की किया होता है इसकी डीफिणीशन लिखी हुई है लेकिन हमारा होता है हो यानि की ठोटी तो हम लुग 0.01 सेंटिमेटर तक मेजर कर सकते हैं लेकिन मायक्सिम कितना मेजर करेंगे मायक्सिम हमारा जो वर्ने के लिपर्श होता है यह 10 cm तक या 15 cm का होता है यानि हम लोग मैक्सिम 15 cm या 10 cm तक मेजर कर सकते हैं वर्ने के लिपर्श के तूँँ कोई भी ऐसा अब्जेक्ट जिसका लेंथ रेट हाइट या लिनेर डामेंशन 10 सेंटीमेटर तक हो या 15 सेंटीमेटर तक हो जैसा कि यहां पर जो वर्नियर के लिपर्स होगा उसके इसाफ से मेजर्मेंट करेंगे कि वर्नियर की सबसे फाली खोड जो होई थी वह 1631 नाम के उन्हों नहीं किया था उन्हीं के नाम पर इस इंच्ट्रुमेंट का नाम वर्नियर के लिपर्स पड़ा था यह डिपनिशन हिंदी में भी लिख हुए आप देख पा रहे होंगे नेक्स हम चलेंगे देखेंगे कि क्या होता है जैसा कि आप लोगों के सामने है कि यह हमारी बारनियर के सामने ही पर लुग नहीं Cao यहां पर कुछ जाज दिख रहे होंगे जैसे कि यहां पर दे रखा है यह हमारा आपजेक्ट है जिस आपजेक्ट की लेंथ अपक्राइब करना चाहि कर सकते हैं यहां पर देख सभा रहे हैं कि यह कौन टाइप कोई अबजेक्ट है अब्जेक्टन निकाल रहे हैं अनुद फोल्व इसका रेडिस भी निकाल से कौने चीज़ें हैं कोई भी आपज़ेक्ट इसाइप का हो या कोई भी ऐसा अब्जेक्ट जिसका हम लेंथ ब्रेट्थ हाइट निकालना चाहिए अब टू 0.01 सेंटीमीटर करुम से नीचे आप लोग लिस्ट कांट के अलग लिस्ट कांट होगा जैद6 मर्म लोग रिडिंग जो लेंगे वो अलग अलग आएंगे तो यह चीज़ें है अब इसमें सबसे नीचे जो है यह दो जाज दिये हुए हैं जिसको लोग एक्स्टरनल जाज बोलते हैं एक्सटरनल जाज क्या होते हैं किसी भी आपजेक्ट को बाहर से लगा करके या किसी भी आपजेक्ट का एक्सटरनली कोई भी डायमेंशन मेंजर करना हो तो इस एक्सटरनल जाज करेंगे उपर देख पा रहे हुएं कि ये हमारा इंसाइड जाज है इंसाइड जाज का यूज किया जाता है ऐसे जगों पर जहाँ पर हम लोग किसी भी सर्कुलर आबज़ेक्ट के या फिर कोई भी आबज़ेक्ट है जैसे हमारे पास वह बॉक्स है और इस बाक्स कुछ थिकनेस है तो हम लोग यह अंदर का अगर डायमेट को मूब कराते हैं तो उसी समय एक स्ट्रिप पीछ एक सड्ड रही होती है इस इस च्रिप का में काम है किसी भी बॉटल या ग्रास हो जिसका डेप्स निकालना हो वहां पर हम लोग इस उस्ट्रिप कर से बिरू कर सकते हैं , लास्ट है हमारा , इसको लोग लाँकिं़ लाकिंग स्क्रू भ ओलते हैं इस Griffu के हम लोग जब को भी हमको मेजरमेंट करना होता है तो अबजेट इसमें लगाने के बाद , इस इसके बादложना सकूरीडिंग मंधा तो यहां पर यह पकड़ करके हम लोग अपने हाथों से और वर्णियर को आगे पीछे मुग कराते हैं तो यह हमारे इसके पार्ट्स है इन पार्ट्स का यूज आपको सौन्ज में आ चुका होगा जहां तो तो में थे इसमें और ध्यान रखिएगा यह हमारा जो पाला ओले यह हमारा फिक्स होता है कि यह उपर ऊला इंसाइड़ का बाहर ओना यह भी फिक्स होता है यह दोनों जाच जो यॉड कल बने हुए है यह मूव बहुत है नहीं कि मूब करेंगे तो यही दोनों जार्ड मूब करेंगे जुसरी इन कि इन्स्ट्रूमेंट्स में कई बार जी रो एरा रहाती है अ कि में अभी सिर्वर को निग्लेट कर रहा हूं कि-ذا को वीडि़ो नहीं बुन entard निष्श पाली रियोडियोस करता हूं करते हुए और इसका रिवाला हूँ अजितने भी रिडिंग्स अब लोग करें गोस पर निगलेट करेंगे म अब आगे हम पढ़ते हैं तो आगे आप देखेंगे दूसरे तरगे कुछ इस्ट्रिमेट है इसका लिश्ट काउंट जो है वो 0.01 cm सेंटीमेटर या 0.1 mm के बराबर है यहां पर बताया है कि यह 0.01 cm यह 0.1 mm हो सकता है इसके सिवा यह कुछ भी हो सकता है कुछ भी होने का मतलब अगर नंबर आप यह जन वर्नियर स्केल पर चेंज कर दिया जाए तो भी इसकी लिश्ट काउंट चेंज हो जाएगी अगर मेन कुछ भी हो सकती है जैसा कि यह मैंने सिंपल वर्नियर का लिपरस ले रखा है जो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारा यह मेरें सेंटीमेटर में करेंगी होने का मतलब 07 के बीच मुँट सेंटीमिटर है यानि कि इसके आगर हम वन इसमालेश डिविजन की वल्यू निकालना चाहिए तो इसके वन इसमालेश डिविजन की वल्यू यह और आप देख पार हों कि जीरो से 10 तक वर्नियर पर डिविजन बने हुए है यानि कि नंबर आफ डिविजन जो है वो 10 है वर्नियर इसकेल पर अब हम लोग पीछे दो फार्मूले पड़ा रखे हैं सेकेंड लेक्टर में उन दोनों इस फार्मूलेश से किसी से स्कलिश काव निकाल सकता है तो जैसे म कि मारा सबसे छोटे खाने का मान जो है तरी यह 0.01 नहुभी 0.1 सेंटीमेटर है वह निकलती से 0.01 गता दिया यह 0.1 अपांट 10 होगा और यह जाएगा 0.01 सेंटीमेटर यहां पर यह जो दिविजन है यह सेंटीमेटर में केलिवेटर है वन तक 10 डिविजन बने हुए है य 0.1 सेंटीमेटर हमारा उबर उपर हैं मेंडी स्केल का और 10 डिविजन से डिवाइट कर रहे हैं तो 0.01 सेंटीमेटर का लिजक काउंट का यह जाए जह इसका लिजक हो जाएगा 5 अप लोग संग में निकालना बहुत असान है जैसे कि मैंने लेक्ट्रे बता रखा है जनरल और यही वर्नियर कलिपर्स कुछ जगों पर ऐसे मिलते हैं जिसमें 50 डूजन वर्नियर पर बने होंगे अभी आगे देखेंगे ऐसे भी इंस्ट्रूमेंट्स वारे पास होंगे कि इसमें 50 डूजन सो सकते हैं अब बात आती है इसमें रीडिंग लेने की हम लोग इसमें में स्केल की रीडिंग को रिट करेंगे उसके बाद कॉंसाइडिंग डिविजन होगा जिसको हम लोग वर्नियर इसके लेडिंग भी बोलते हैं कि हमारा वर्नियर का कौन सा डिविजन में स्केल के डिविजन से एक्जेक्टली कॉंसाइड कर रहा है यानि कि दोनों एक बहुते हैं थो आगे बढ़ते हैं देखते हैं लेते का से हैं इसको में पहले ले लेन लेता हूं इसमें पहले확 लेता हूं हुँ जैसे मेरे सब्सक्राइब ओपर देखता हूँ ग है यह हमारा 6 है यानि कि 0.6 mm की वैलू यह होगे अब यहां पर आप देखें कि यह यहां पर जो हमारा वर्नियर स्केल का 0 है वह देखी कहां है अगर वर्नियर स्केल का 0 में इसकेल के जिस भी डियोजन को क्रास किया होगा यानि कि जिस भी ढूर्जन से से रायट हैंड में साइड में होगा उसी डियुजन को हम लोग मैंस्क रिटिंग मांने अब यह हमारा जीरो यहां से यहां तक कहीं भी हो एक जेक्ट ली वन पर नाया हो या इस वाले मालें हो तो हम भी ज़र है हम लोग इसको देखकर करते हैं कि हेमारा कौन सा डिविजन को साइड कर रहा होगा ये जो हमारा है अभी फिलहाल आदे से मैस कर रहा है यानि को देख पता चल रहा है कि ये 0.6 सेंटिमिटर यह कर सकता है कि शिक्स के बहुत करीब है इसका मतलब हमारा थाइब से पहले वाला डिविजन को कोंसाइट करना चाहिए घर यह हमारा डिविजन यहां पर आ जाता यानिकि इसके करीब सेंटिमिक करीब तो सेंटिमिक करीब आ जाएगा तो हम लोग मेनी स्केल की रिडिंग सिस्स एमें लेंगे लेकिन देखेंगे आपकी वर्नियर का डिकॉंसाइट कर रहा होगा इग्जेक्ट्ली तो उसकेस में हम लोग यहां पर यह भी कंपर्म कर सकते हैं कई बार लड़के अगर आधा नहीं है उस से कम है तो मतलब पांछ में मैच कर रहा होगा और अगर आधे से ज्यादा है तो exterior 가장 कोई मैच कर रहा होगा इसका के अब आजसाने से देख कर के कर सकते हैं कि हमारा कौन साथ हमारा कौन साइट कर सकते होगा जैसे मैंने अभी फार्मूला बताया उसके इसकी रीडिंग कितनी आ जाएगी यहां पर हमारी जो रीडिंग आ रही है यह 6 mm हो गए हमारी मेनी स्केल की रीडिंग प्लस करेंगे हम लोग लिखेंगे इसका लिष्ट काउंट निकाला था मैंने अभी 0.1 mm इसने मल्टिप्लाई कर देंगे यह आ जाएगा 6 mm प्लस 0.4 mm यानि कि 6.4 mm इसकी रीडिंग हो जाएगी यह हमारा एकुरेट वैलू है जो कि 6.4 mm है आप देख पा रहे हैं कि यहां mm मैंने लिया तो पॉइंट के एक डिजिट तक एकुरेसी मिल रही है अगर हम इसको सेंटीमीटर में लिखेंगे यह 0.64 सेंटीमीटर आ जाएगा तो रीडिंग आप सेंटीमीटर में ले सकते हैं सेंटीमीटर में लेंगे तो मैन स्केल की वैलू जो आएगी वह 0.6 cm होगी और जो वर्नियर की वैलू आएगी वह 4 है तो आप 4 को मल्टिप्लाई करेंगे 0.01 से 0.01 से मल्टिप्लाई करतेंगे यहाद आएगा आपका 0.04 यहाद कि एक्चुल जो रीडिंग आएगी 0.6 प्लस 0.04 यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि 0.64 के बराबर आएगा तो हम लोग इससे रीडिंग सेंटीमीटर में ले सकते हैं अगर आप लिस्ट काउंट सेंटीमीटर में निकालते हैं तो रीडिंग सेंटीमीटर में पहला इसके लियर रखा है पहला स्केल में क्या है हमारा जो वर्नीयर का जीरी स्केल है या मेंस में के लिडिंगे इसमें वी देख पा रहे हों कि जो हैं ठेन डिउजन बने हुए हैं ऊपर यह सेंटीमीटर में के लिबरेटे यह प्लस ऐसका भी लिश्ट काउंट 0.01 सब्सक्राइब कुण सवां कर रहा है यह लोग करेंगे solicit सब्सक्राइब करेंगे दिए फिरोस्अ मैंने रख थो बश्चाइब प्लस 0.03 के बराबर हमारी इस ताद से आप लोग किसी भी इंस्ट्रूमेंट से जैसा किसी भी वर्निर के लिपर्स का रीडिंग लिख सकते हैं प्लस कर देखेंगे यहां पर अगर इस पहले कर दो घ्राइब कर देखेंगे यहां पर आप लेशन कर चुका है वन क्रास कर चुका है मतलब क्या है कि हम लोग मेन स्केल की रिडिंग वन सेंटीमेटर लिखेंगे प्लस करेंगे अब यहां आधे से अधिक आगे जा चुका है आधे से अधिक है मतलब हम क्लियर कर सकते हैं कि पांच विए के बाद कोई कोई में कर नहीं कर रहा होगा यहां से कणफिम कर लेते हैं तो आप आप आदिक पार कि मैच कर रहा है तो क्या लिखेंगे 6 इसको अगर हम लोग एड कर दें तो हमारा आजाएगा वन पॉइंट जीरो सिक्स एंटिमितर एक यह हमारा इसके इस वाले हो जाएगी अब इसमें भी अगर यह वन क्रास किया है यह सिक्स है वन पॉइंट वन होता तो यहां पर वन टाएब वन क्रास नहीं किया है तो इसलिए हमारा वन पॉइंट नहीं है यह वन है यानि की यहां से यहां तक सेंटी मेंटर के ब्रावर होगी अStar Pen si rown which कि यहां से यहां मार्क किया हुआ है लेकिन बीच बीच में एक एक डिविजन और बनाया हुआ है इसका मतलब यह होल टोटल ट्वेंटी डिविजन्स बने हुए है अगर ट्वेंटी डिविजन्स बने हुए है तो हम लोग 0.1 को डिवाइड करेंगे 27 मिया लोग मिलीमिटर में चैन्ज करना चाहें तो यह हमारे 0.0 five मिलिमेटर के बराबर होगा इसका लिस्ट काउंट अब इस स्केल का जो लिस्ट काउंट आगे है जिरो पॉइंट जिरो फाइब मतलब पीछा वाली जो जी स्केल थी हमारी इसे अधान रखिएगा कई बार इस्ट करते हैं कुछ और लिख लेता हैं उनको पता निकलता कि कैसे गलत है तो यहां पर इस इसको देखकर क्या पता कर सकते हैं कि हमारा जो रिडिंग आया है वह 0.05 के मल्टिपल में है या नहीं है अगर सेंटिमेटर मिला है तो 0.005 के मल् इंदेंटर लिख रहे हैं अब इससे रिडिंग लेता हैं लेंगे देख पार होंगे यहां पे लेना अस्वांक स्वार मुधा कर debris 2021 से 1.'s यहां से हम लोग ले लहें लिए ओन पॉईटमेटर को हमार पढ़न लेंगे पॉन पॉइंट वचे में को जो हमारी में इसकेल के डूजन जाएगी चुकि 1.1 के आगे हमारा जीरो लाई कर रहा है इससे थोड़ा भी आके हुआ तो मैंने अभी बताया कि कहीं भी हो हम लोग लेंगे में इसकेल पर 1.1 ही उसके बाद हम देखेंगे इसमें कॉन साइट इन डूजन कॉन सा है आप इसमें लोग एड़ कर देंगे प्लस थर्टीन मल्टिप्लाइट भाई 0.005 कि सेंटिमेटर मैंने लेडिंग ले रखा है आप आप देख सकते हैं थर्टीन को मल्टिप्लाइगे 0.005 से आ जाएगा 1.1 सेंटिमेटर प्लस 0.065 065 अगर इसको आप लोग एड़ करेंगे त 1.165 यह हमारा इस वर्नियर का रीडिंग है 1.165 अब अगर हम लोग इसको एमें में लेना चाहें तो सिंपली आप इसको यह कर सकते हैं कि 11.65 mm यहीं से लिख दीजिए या आप लोग अकर mm में रीडिंग भी लेंगे तो यहीं आएगा आप देख सकते हैं mm में लिख भी सक सकते हैं और सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं तो यहां पर देख पा रहे हैं कि इसका लिष्ट काउंट कितना था 0.05 mm यह 0.005 सेंटीमीटर अब यहां पर लास्ट डिजिट देखिया हमें सब 5 यह हमें साथ देखिए गदान रखेगा दूसरी जी इसमें लड़के गलतिया है इतना सेंटीमीटर ना चाहिए लड़के क्या करता है 1.1 लिखे छोड़ देंगे अगर आप का रिडिंग यह आ रहा है और आपने यह लिखा 300 गलत माना जाता है कई टीचर्स तो गलत मानेंगे और आप का रिडिंग कट कर दिया जाएगा यह ध्यान रखेगा यह मिश् किन्ग किया गया है और यह से सेंट्म 1 सेंटिमीटर को है कि यह सुद्धिन वट कर दिया रखेगी वहां अब आपने उपर देखा कि बीचा लेकिन यहां क्या किया अ चैर्मने ट्वेंटी कर दिया अब कर दिया कृट इसका जो लिख़्का और निकालेंगा तो वन इसमाल सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा मिलेगा लिस्ट काउंट यानि की वन अपान 20 डिवाइड वाइड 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 वन अपान 400 जिरो पॉइंट कितना आ जाएगा दो जिरो लेगा वन वाइड फॉर का टू पाइड वहता है तो जिरो जिरो टूफाइड जो भी आएगा यह इसके बराबर इसका लिस्ट काउंट आ जाएगा इस लिस्ट काउंट की वैलो हम लोग इस पर मेजर कर सकते हैं तो यहां पर ज जहां सब्सक्राब च्हां मैकृमीटर का नाव मैं व्याजाता है यहां तो तीसर यो यहां पर आप देखेंगे यह सैंटीमेट्र में हों घर क+, और जो वर्नियर सेंटीमेटर स्लेना लेकर में बасьका म chỉ सकतते हैं और जिसा मैं मिलिखा हुआ है यहां हमारी वर्नियर इसका मतलब क्या है कि हम लोग इसके वन को 50 से डिवाइट करेंगे और 50 से डिवाइट करने के बाद जो हमारा वेलू आएगा वो लिष्ट काउंट होगा जिससे कि यहां पर आप देखेंगे अगर हम लोग इसको माल लें कि यह 1 mm है तो 0-7 के बीच में 10 mm महाँ होगा वन एम इसका लिष्ट काउंट आपको ऊपर लिखा वद दिख जाएगा तो यहां लिखा हुगा है 0.02 जो कैल्कुलेट करने के बाद यहीं इसका लिष्ट काउंट आता है वहना पान 50 का अब जब डिवाइड करेंगे तो 0.02 के बराबर आएगा अब यह हमारा इसका लिष्ट का मैंच कर रहा है तो मेंच कर रहा है 13 mm होगी उसके बाद को हमारी सिस्क्राइब खाना अब देख पार होगा कि यहां पर आलमोस्ट प्लिश्ट करेंगे लिष्ट से बराबर और अगर हम लोग इसको तोटल को सम करेंगे तो आज आएगा 13.42 mm जो हमारा फाइनल आंसर होगा ऐसे भी जो स्केल्स मिलेंगी ऐसे भी वर्नेर के लिपर्स होते हैं जहां पर हम लोगों को बहुत कम थिकनेस मेजर करने हो जैसे कोई कागज की सीट हो उसकी तिकनेस मेजर करने हो अगर इसको यूज करना हो तो हम लोग 0.02 mm के लिस्ट काउंट वाले वर्नेर के लिपर्स का यूज करेंगे अगर बहुत ज्यादे पतली तो इसके भी पतली हो तो हम लोग आपे चैनल के लिपर्स का यूज करेंगे यह हमारा आज का लास्ट टापिक था अभी नेक्स्ट वीडियो में इस्कूर गेंगे कैसे कैसे लेंगे अब इसमें कुछ चीजे और है जो लड़के जनरली गल्तिया करते हैं अपने प्रेक्टिकल लेब में लिखते थे सामें और प् वर्नियर स्केल मेरा त्वी है जनले पहले जो मैंने सबसे पहला वह वर्नेर किलपर दिखाया था उसी की रीडिंग है हमारा 0.00 अब गलतिया क्या करते हैं लड़के अगर कोई एक सर्कुलर आबजेक्ट है और उसका डायमीटर आप निकाल रहे हैं तो इसका डायमीटर आलमूस चारवता से सेम होगा हमारा जो मेन इसकेल आए गए 0.6 अगर सर्कुलर नहीं है तो उसका कुछ भी होता है क्योंकि अगर ल पेन दे दिया जाता है या कॉइन दे दिया जाता है उसका मेन स्केल पर रीडिंग हमेशा सेम आएगा दूसरी चीज़ वर्नियर डिवजन्स अगर आपके सिक्के का सेप एक्जेक्ली सेम है तो वर्नियर डिवजन्स भी आलमूस सेम आने चाहिए बट ऐसा होता नहीं कई में एक दो का डिसक्रेट्टंस आ सकता यह संतरी है तो नहीं होगा फिली हमारा में स्क एक और से Elly'll को मेंने करनी चाहिए को चाहिए का का मतलब आप रेडिंग गरत ले रहे हैं अग्वाइन हो सकता है को अगर डिफेक्टेट होगा तो यह वैलू कर सकती है तीसरी बात जब यहां पर टोटल करके लिखते हैं तो आप 0.06 अगर मान लेजिए किसी लड़के का 0.6 आया और यहां पर को इसको जनरली 0.6 लिख देत लिष्ट काउंट 0.01 cm रहा होगा इसलिए हम इसको 0.6 न लिख करके 0.60 लिखेंगे यानि कि हमारी लिष्ट काउंट जितने डिजिट में है हमारी रिडिंग भी सारी रिडिंग उतने जीट में होनी चाहिए एक चीज और जैसे आप लोग कोई भी टेवल बनाएंगे तो इस इसरे बनाने से पहले टेवल कि तेवल वावर आप लोग लिश्ट लिखेंगे कि आप इस टेवल में इंसलिए मीजमें लेने जा रहे हैं कितना है गाहिए कि मैंने हैनिस्ट काउंट उपर के लिल्ट काउण्ट कितना होगा जैसे कि मैं नही insect count सकดे जिरो पॉइंट सेंटिमीटर है और जिए माइन नधिढ़न और है ये जरूर लिएक होए है हमारा Site काउंट इसा नहीं करना है आप और लिश्ट काउंट ठीक से निकाल लागा जानते हैं करके तो आपके रिजल्ट्स बहुत ज्यादा व्यरी नहीं करता है रेफ्रेंस वयल्यू के आलमुस्ट करीब आजाता है तो यह चीजंग है एंक यू